कि आप सभी दोस्तों उम्मिद करता हूंगे और आपकी प्रप्रेशन बहुत ही अच्छी चल रही होगी तो आपके इसी तयारी को आगे बढ़ाते हुए मैं आपके लिए यह स्रीज कर रहा हूँ आप सभी को इसमें बता रहा है कि इस स्रीज में जो भी क्वेशन होंगे वह आपके सभी एक्जाम जो भी फॉर्मेट होते हैं उन से रिलेटिड होगी और आज जो मैं प्रप्रत का क्वेशन है एक्जाम हुआ था जो अगस्त में हुआ था तो तेरा अगस्त यह सिफ्ट साय सेकिंड का या फस्त का है व्रत के अदर बनी हुए ठीक है तो मैं पहले ब्रत बना लेता हूं ठीक है यह आपका डाइग्राम बन गया इस तरीके से ब्रस ठीक है कम्प्रीटली नहीं बना है लेकिन आप प्रत माल सकते हैं ठीक है चलिए अब बात करते हैं इसमें आगे मोलना है कि व्यास आप सभी को बता है बेसिक सी चीज़ है कि जो आपका व्यास होता है वो आपका रेडियस यानि की तरज्जा का दो गुना होता है अगर हम फॉर्मले की बहुत सामने कहीं तो आप पर व्यास होगा ठीक है तो देखिए तो आपकी परचीज आप बराव हो जाएगा परचीज परचीज परटेग दो मैंसे बारेख़एंप पांच की लिख सकता हूं लेकिंग पॉइंट ना आने कि कैलकुरिशन टिपीकर होगी हम इस्वाय करना होगा हम ऐसे रिख ल अब पॉश्यन आगे क्या रहा है कि केदर से जीवा की लंब दूरी तो देखिए यह बहुत इंपॉर्टन लाइन है इस लाइन से क्लिए हो जाता है कि जीवा जो आपकी कहा बनीगी ऊपर या नीचे या लेफ्ट या राए तो देखिए लंब दूरी आ तो आप ऊपर बन 21 अपॉन टू 21 अपॉन टू ठीक है अगर मैं इस लाइन को यहां मिला दूं इस तरीके से यह बी रेडियस होगी क्योंकि यह बी रेडियस है यह आपका राइटेंगल बने जिसे मैं बाहर निकाल देता हूं सम्झाने के लिए यह आपका ओ यह आपको यह दूरी निकाल ल मुलता है यह क्यों मैं बनाता हूं आप देखें यह तरीके से क्या कंट यह क्या है परिपेंटिकुल लंग पर यह क्या के बेस्ट तो यह आपका यह नबर दूरी है अगर मैं पर अबदे बदो सब्सक्राइब और ओपर माइनस होगा सीधर क्या होगा पाँच में से इग गया तो चार आएगा बारे में से चार गये तो आट हैगा और यहां आबका पाँच केंच से डिवाइड तरू तो यहाईगा आपका क्या चार्चों 16 चार्चीं 24 यानि की ओवी जो है इसकी जो डिस्टेंस होगी लंबा दुरी वो अंडरोड 46 होगी जो कि आपके केंद से लंबा दुरी है जी मात आती तो दोस्तों ये प्वेशन जो है इस ता अंसर होगा अंडरोड 46 तो में करता हूं कि यूडियो आपको पसंद पसंद आया हो दो लाइक करें से जरें कमेंट करें और जनल को सब्सक्राइब करें साथ में बेल आइकन को प्रेस करें थैंक्यों फॉर आज़ें